हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. आज हम बात करेंगे कि सेक्स मेडिसिन कब काम नहीं करती हैं। बियोग्रा या मेगालिस या VIAGRA टाइप ऑफ मेडिसिन्स लोग लेते हैं, लेकिन उसके बाद एक कंटिन्यूस उनकी क्वेरीज रहती है, परेशानी रहती है, हेयर एंड देयर वो मतलब अपने क्वेश्चंस को रखते हैं लेकिन आंसर नहीं मिलता, वो दवाई काम नहीं करती है, उन लोगों को साइड इफ़ेक्ट होते हैं, परेशानी होती है और कोई पॉजिटिव आउटपुट नहीं आता है। आ, ये दवाइयाँ ये लोग लेते हैं, जनरली बहुत ट्राई करते हैं और उसके बाद एक डिसअपॉइंटमेंट होता है उनके अंदर, एक हीन भावना डेवलप होती है, एक गिल्ट की भावना डेवलप होती है और फिर वो ये सोचने लग जाते हैं कि हम सेक्सुअली कैपेबल नहीं है, हमारे पास वो स्ट्रेंथ नहीं है, we are not a complete man और अब कुछ हो नहीं सकता, हमारे अंदर कोई प्रॉब्लम है। और इस तरह की जो प्रॉब्लम्स आती हैं उसके बाद वो किसी न किसी ऐसे डॉक्टर के पास पहुंच जाते हैं जो कि इंस्टीट्यूशनली क्वालिफाइड नहीं है, प्रोफेशनली ऑनेस्ट नहीं है। वो उनसे एक बिज़नेस करते हैं, उन्हें चीट करते हैं और लगातार ये प्रॉब्लम बढ़ती रहती है। तो मैं आज आपको क्लियर बताऊंगा कि ऐसी कौन सी कंडीशन होती है और आपको परेशान होने की, घबराने की, बेचैन होने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी प्रॉब्लम को सबसे पहले समझिए, आप अपने सिम्टम्स को समझिए, अपनी हेल्थ को समझिए, अपने ब्रेन के स्टेटस को समझिए। उसके बाद डेफिनेटली आप समझ पाएंगे और आप अपनी इस प्रॉब्लम को फिक्स भी कर पाएंगे। अभी तक भी यदि चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, आइकन बेल हिट करिए और आपकी जो भी प्रॉब्लम है या जो भी कमेंट्स है वो हमें शेयर करिए। आ, ये बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। आ, आज एक सबसे बड़ी बात ये है कि जैसे लाइफ स्टाइल डिसीज़ बढ़ रहे हैं दुनिया में, बीपी की समस्या बढ़ रही है, डिप्रेशन, माइग्रेन, एंजाइटी, इंसोम्निया या फिर आपका फैटी लीवर या डायबिटीज़, जैसे जैसे ये लाइफ स्टाइल इशू आपके सामने आते हैं तो हमारा जो सेक्सुअल स्ट्रेंथ है वो हमारी जो हेल्थ है उसके साथ ही जुड़ा हुआ एक सेक्सुअल इशू है। लेकिन हम सोचते ये हैं कि हमारा पेनिस स्ट्रांग हो जाए, उसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाए, उसकी मोटिलिटी बढ़ जाए और उसका लेंथ बढ़ जाए और वो टाइम बढ़ जाए, लेकिन हम ओवरऑल हेल्थ पर कोई ध्यान नहीं देते। तो अपने आप में ये सोच बिल्कुल गलत है, वैज्ञानिक नहीं है सोच। यदि आप इस तरह का कुछ सोच रहे हैं तो आप अपनी हेल्थ को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं, ना इससे आपकी सेक्सुअल स्ट्रेंथ बढ़ेगी और आपको दोबारा इससे प्रॉब्लम बढ़ेगी। तो सबसे पहली बात बेसिक आपको ये समझनी है कि आपको यदि सेक्सुअल स्ट्रेंथ ठीक रखनी है, यदि आपको अपना सेक्स लाइफ को ठीक रखना है तो आपको प्रॉपर स्लीप लेना होगा, स्ट्रेस को मैनेज करना होगा, वॉकिंग करनी होगी, exercise करनी होगी और अच्छे क्वालिटी का प्रोटीन लेना होगा। और आपका जो लाइफ स्टाइल इशू है, लाइक ओबेसिटी है, ब्लड प्रेशर है, शुगर है, आर्थराइटिस है या फिर आपको थायराइड है या कोई न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर लाइक ओसीडी है, एंजाइटी है, डिप्रेशन है, इंसोम्निया है, इसको ठीक करना होगा। जब तक ये लाइफ स्टाइल प्रॉब्लम ठीक नहीं होगी आप सेक्स को एग्जीक्यूट नहीं कर सकते। अब सवाल ये उठता है कि ऐसी कौन सी कंडीशन है जिसमें हम दवाई ले रहे होते हैं, डॉक्टर को फॉलो कर रहे होते हैं, लेकिन मेडिसिन से कोई फ़ायदा नहीं होता है और हमारा जो प्रॉब्लम है वो जैसा का तैसा है वैसे ही बना रहता है। तो कुछ ना कुछ हम बुनियादी गलती करते हैं जिसके कारण दवाई काम नहीं करती। पहली बात यह है कि कभी भी दर्द की गोली के साथ, स्टीरॉइड के साथ, अल्कोहल के साथ या दूसरी जो दवाइयाँ आप लेते हैं उसके साथ आप अपनी स्टिमुलेशन के लिए जो सेक्स टाइप ऑफ जो मेडिसिन है लाइक टेडेनाफिल है या बिगोरा VIAGRA है या फिर कोई भी आयुर्वेदिक दवाई हो सकती है, उसको मिक्स ना करें, उसको एक साथ ना लें, अदरवाइज़ आपको बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट होंगे, एक कॉम्प्लिकेटेड कंडीशन बनेगी, इंडाइजेशन डेवलप होगा और एक कॉम्प्लेक्स आप क्रिएट कर लोगे अपने अंदर ही। दूसरी बात यह है कि यदि आपको एंजाइटी है, आपको फियर डिसऑर्डर है, आपको फियर साइकोसिस है, आपको परफॉर्मेंस एंजाइटी है, तो वो इस तरह की दवाइयों से डील नहीं हो सकती। आपको अपनी एंजाइटी के लिए COUNSELING लेनी होगी, आपको अपनी नींद को फिक्स करना होगा, आपको पॉजिटिवली मोटिवेट करना होगा अपने आप को, और रेगुलरली आपको दवाई खानी होगी, एंजाइटी की दवाई लेनी होगी यदि आपको एंजाइटी है। फियर साइकोसिस है तो उसको हट-, हटाना होगा, एक रिलेशनशिप में एक डर है तो उसको साइड करना होगा, और आप फिर इस तरह की दवाइयाँ ना लें। जो erectile dysfunction वाली जो दवाइयाँ होती हैं, ईडी जनरली, अ, लोगों को नहीं होती, अ, परफॉर्मेंस एंजाइटी होती है, लेकिन वो उसको ईडी ही कंसीडर करते हैं, और परफॉर्मेंस एंजाइटी को डील करने के लिए वो ईडी की erectile dysfunction की जो दवाइयाँ हैं, पेनिस की, आ, स्ट्रेंथ को, उसको ब्लड के फ्लो को स्टिमुलेट करने वाली दवाइयाँ वो ले लेते हैं। तो आपको प्रॉब्लम कुछ और होती है और दवाई आप कुछ और खा रहे होते हो। तो रोग की पहचान, जो प्रॉब्लम है उसका प्रॉपर डायग्नोसिस, राइट इन्वेस्टिगेशन के बाद ही आपको सही मेडिसिन मिलेगी, क्योंकि आपको पहले आइडेंटिफाई करना है कि आपको प्रॉब्लम क्या है। दूसरे लेवल पे क्या होता है कि हम इमीडिएटली दवाई लेते हैं और सेक्स को एग्जीक्यूट करना चाहते हैं। ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। दवाई कुछ हद तक कुछ केसेस में आपको मदद तो कर सकती है, लेकिन दवाई एक ड्रामेटिकल चेंज, कोई जादुई सेक्सुअल पावर आपके अंदर डेवलप नहीं कर सकती। सेक्स के अंदर तीन स्टेजेस हैं, उन तीनों स्टेजेस को स्टेज वाइज, अ, जीना होगा। यदि आप स्टेज वाइज उसको, अ, परफॉर्म करेंगे तो सबसे पहले आप इमेजिनेट करें, टाइम दें, अपने ब्रेन को तैयार करें, अपने को, अ, प्रॉपरली नीट एंड क्लीन, अ, रखें, आप अपने पार्टनर को भी नीट एंड क्लीन रखें, एक अच्छे एक एनवायरनमेंट में विद सॉफ्ट साइलेंट म्यूजिक के साथ, अच्छी जगह जहाँ पे कि डिस्टर्बेंस कम हो, उस तरह के प्लेस पे पहले आप foreplay करें, पहले आप देखें, बात करें, ब्रेन को मैसेजिंग करें। और ब्रेन को मैसेजिंग करेंगे जब आप, तो फिर आपके हार्मोन्स का सिक्रीशन स्टार्ट होगा। हार्मोन्स का सिक्रीशन स्टार्ट होगा तो आपके जो बॉडी के ऑर्गन्स हैं, आपका पेनिस, ब्रेस्ट, वेजाइना, ये सब एक्टिवेट होंगे और आपकी बॉडी एक्टिवेट होगी। उसके बाद आप पेनिट्रेशन के लिए जाएं और पेनिट्रेशन के बाद जो वेजाइनल पेनिट्रेशन है उसको जितना आप आराम से लंबा कर सकते हैं, बीच में थोड़ा सा कम्युनिकेट करें, एक दूसरे को मैसेजिंग दें, आई कांटेक्ट रखें, प्लस उसके बाद जो आउट प्ले है, यानी उस आउट प्ले को भी आपको लगभग दो से तीन मिनट रखना है, यानी टोटल 15 से 18 मिनट का प्रोसेस आप रखिए, उसको स्टेज बाय स्टेज परफॉर्म करिए, तो मोस्ट ऑफ द केसेस में ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है नेचुरली। लेकिन फिर भी आपको erectile dysfunction है या एंजाइटी डिसऑर्डर है तो उसको डिफ्रेंशिएट करने की ज़रूरत है, उसको समझने की ज़रूरत है, डायग्नोस करने की ज़रूरत है। एंजाइटी में ईडी की दवाई और ईडी में एंजाइटी की दवाई, ये एक गड़बड़ हो रही है लोगों के साथ और इस गड़बड़ से बहुत सारे नुकसान हो रहे हैं, तो इससे आपको बचने की आवश्यकता है। Thank you very much and take care yourself.